नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चेनल अपनी क्लास में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर राजस्तान में स्कूल कब खुलने वाले हैं दोस्तों आप सब जानते हैं कि राजस्तान के अंदर 30 नमंबर तक पुरनत्य स्कूल बन रहे हैं लेकिन अब आपको आशा है कि दिसंबर में कैसे भी करके स्कूल खुल जाएं ताक कि हमारी जो पढ़ाई है वो सुचारू रूप से आगे बढ़ सके दोस्तों आपको बता दूँ दिसंबर में भी आपके स्कूल नहीं खुलने वाले हैं देखिए जो शिक्षा विबाग है राजस्तान का उसने दिसंबर का कलेंडर भी जारी कर दिया है यानि कि जो आओ हम गर पर सीखें जो प्रोग्राम चलाया गया था ओनलाइन इस्टड दिसंबर में जो प्रोग्राम दोरा ही विद्यारतियों को घर बेटे ओनलाइन पढ़ाई दिसंबर में पढ़ाई जाएगी यानि कि राजस्तान के अंदर कक्षा एक से बारा तक के विद्यारतियों के लिए इस्कूल नहीं खुलने वाली है अब भी आपको अपने घर बे उसका जो कलेंडर है दिसंबर महीने का वो जारी हो चुका है वो आपको मैं कुछ दिर में दिखाता हूँ देखिए लिखावा है राजस्तान में दिसंबर महीने में भी बन रहेंगे सभी शिक्षन सहस्तान यानि कि कॉलेज, स्कूल, कोचिंग सेंटर जितने भी शिक्षन सहस्तान हैं वो अब दिसंबर के पूरे महीने में पुरणता बंद रहने वाले हैं दोस्तों आप देख सकते हैं राजस्तान सरकार ने दिसंबर महीने का कक्षा 9 से 12 तक के विद्यारतियों के लिए ओनलाइन श्टडी का जो कारेक्रम है वो जारी कर दिया है आप देख सकते हैं यहां पे लिखा हुआ है कक्षा 12 के विद्यारतियों के लिए अकादमिक कलेंडर और जो महा है वो बताया गया है दिसंबर 2020 यानि कि दोस्तों दिसंबर 2020 का जो ओनलाइन श्टडी होगी दूर दिशन पर उसका कारेक्रम है वो जारी हो चुका है इसमें आप वार और दिनांग देख सकते हैं एक बाराँ 2020 मंगल वार को आपको इंदिय अन्वारिय के अंदर ये टॉपिक पढ़ाय जाएगा अंग्रेजी अन्वारिय के अंदर ये होगा संस्कृत वाड़य में के अंदर ये होगा इंदी साइटी के अंदर ये होगा इस परकार से सब्जेक्ट वाइज हर दिन आपको जितने भी टॉपिक करवाय जाएगी उसकी लिष्ट है वो आ चुकी है ये जो आपको सबी टॉपिक्स मिल जाएंगे आप ये जो टॉपिक हैं वो अपने दूर जशन चैनल पर जाकर पढ़ सकते हैं दोस्तों इस परकार से आपको जानकारी देनी थी कि आपकी जो स्कूल है वो अब दिसंबर महिने में नहीं खुलने वाले दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं इसमें नोट लगा कर बताया गया है कि प्रति दिन निर्धारित कारे करमानुसार तीन विशों का आजयन कराया जाना प्रस्तावित है यानि कि दोस्तों हर दिन आपको तीन सब्जेक्ट दूर दर्शन चैनल पर करवाए जाएंगे चाए वो कौन सी भी क्लास का हो ठीके दोस्तों नोवी से बारवी तक का उसी परकार से प्रते एक विशे के लिए 40 मिनट का समय निर्धारित होगा यान कि 40 मिनटों के अंदर आपका एक सब्जेक्ट कवर कर लिया जाएगा आपको ओलाइन पढ़ा दिया जाएगा दोस्तों अब तो आपको यकिन होई गया होगा कि दिसम्बर महीने में भी आपके स्कूल नहीं खुलने वाले दोस्तों यदि आप किसी भी प्राइवेट स्कूल या फिर गौर्वेट स्कूल में पढ़ते हो और आपकी स्कूल दिसम्बर महीने में भी खुली जा रही है तो दोस्तों आप बेजीजेक कलेक्टर आफिस में सिकायट कर सकते हो और उस स्कूल के जो प्रिंसिपल है उस पर कड़ी करवाई करा सकते हो दोस्तों आप देख सकते हैं यह जो अकबार में अंदर खबर आई है कि बिना अनुमती दो पारी स्कूल चलाने वाले संस्ता परदानों के खिलाफ होगी करवाई यानि कि दिसम्बर महीने के अंदर यदि कोई स्कूल चाए वो प्राइवेट हो वो कुछ भी नहीं हुई है और नहीं आपकी अभी स्कूलें खुल पाई है तो आपको अब चिंता होगी कि हमारी अर्दवार्सिक परिक्षाएं और वार्सिक परिक्षाएं इस साल होने वाली है या फिर नहीं होने वाली तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ हर साल क्या होता था कि दिसम्बर महीने में आपकी अर्धवार्सिक परिक्षाएं ले ली जाती थी लेकिन इस साल पूरे साल आपकी स्कूल नहीं खुलेगी तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपकी जो अर्धवार्सिक परिक्षाएं हैं उसे 2 या 3 मेने आगे किसका जाएगा यानि कि दोस्तों जो दिसंबर महीने के अंदर आपकी अर्धवार्सिक परिक्षाएं होती थी वो अब फरवरी 2021 के अंदर होगी क्योंकि दोस्तों आपकी जो 17 के नमर होते हैं 20 नमर वो उसी online पढ़ाई के माध्यम से दिये जाएंगे यानि कि उसी online पढ़ाई के अधर पर आपके 17 के नमर दिये जाएंगे तो आप उस online study को जरूर लीजिए उसमें आपका टेस्ट होगा उस टेस्ट के दार पर आपके 17 के नमर भीजे जाएंगे आपको बता दूँ आपकी अर्दवार्सिक परिक्षाएं फरवरी 2021 में होगी उसी परकार से आपकी जो बोड परिक्षाएं हैं वो हमेशा मार्च के अंदर होती थी तो इसमें इस साल आपकी जो बोड परिक्षाएं हैं वो 2021 के अंदर होगी मई 2021 के अंदर तो दोस्तों आपको पता तलगया होगा कि आपकी जो स्कूले हैं वो तो आप खुलने वाली नहीं है इस साल दिसंबर महीने में भी बंद रहेगी और आपकी जो अर्ध वार्षिक प्रिक्षाएं हैं वो होगी यहाँ पे आपके फरवड़ी 2021 में और जो आपकी वार्षिक प जल्द खुले और आपकी जल्द पढ़ाई शुरू हो सके दोस्तों यह अपको मेरी यह जानकर ही पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जिरूर करें और इस वीडियो को शेयर जिरूर करें दोस्तों मिलते हैं नेक्ट उडियो में तब तक लिए जय हिन जय भरत